हाय दोस्तों, नमस्कार। मैं Surya और आप देख रहे हैं tech with Surya YouTube channel. तो आज मैं आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से जला हुआ मोटर का वायर कटिंग करके बाहर कैसे निकालेंगे उसका सही तरीका बताने जा रहा हूँ। उससे पहले मैं बता दूँ कि अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर कर दें। अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ ताकि हमारा हर एक आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचता रहे। तो चलिए बिना रुके हुए दिखाता हूँ जो किस प्रकार मैं मोटर खाली करता हूँ। एक हथौड़ा चाहिए, एक धारदार पूरा धार लगा हुआ छेनी चाहिए और एक पतला सा रड चाहिए। मात्र तीन चीज़ के मदद से पूरा मोटर बहुत ही आसानी से खाली हो जाता है और कहीं से भी मोटर पे किसी भी प्रकार का कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं पड़ता है। देखिए कि छेनी के माध्यम से अब हम पूरा कटिंग कर लिए और कटिंग करने के बाद जो आगे वाला भाग जो है वायर का उसको हम बाहर निकाल दिए। अब कुछ इस प्रकार से दिखता है। देखिए कहीं से भी कोई भी दिक्कत परेशानी नहीं, मोटर पे कोई जरब नहीं। और एक पतला सा रड के माध्यम से इस सारे वायर को अंदर के तरफ दबाएंगे, धीमा धीमा हथौड़ी मार करके। बहुत जल्दी हो जाता है खाली और बहुत ही आसान तरीका है। इससे बढ़िया और कोई तरीका फ़िलहाल नहीं दिखाई दे रहा है मुझे। देखिए इस इस प्रकार से सारा वायर जब अंदर चला जाएगा तो इसके अपोजिट साइड से हम एक रॉड के माध्यम से वायर को खींच लेंगे बाहर, जो कि वीडियो के लास्ट में दिखाया गया है। अगर बाई चांस रड फंस जाए तो आप पिलास के मदद से रड को बाहर निकाल सकते हैं।
अब देख लीजिए पूरा उधर से हमने ठोक दिया और एक रॉड ले लिए और रॉड के माध्यम से इसको हम आसानी से देख लीजिए कि किस प्रकार से बाहर हो गया। अब मेरा मोटर खाली हो गया। अब हम इसमें नया वायर अपना इंस्टॉल करते रहें। कितना आसान तरीका है, यानी कि बहुत ही आसान तरीका से मोटर खाली हो गया मेरा। ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो फिर मिलते हैं अगला वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।